आज की क्लास में हम पिजन के फेदर का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। दो प्रकार के फेदर्स होते हैं पिजन में, एक होता है काउंटर फेदर्स जो कि जनरल बॉडी कवरिंग बनाता है, दूसरे होते हैं फ्लाइट फेदर्स जो कि विंग्स या टेल्स पर प्रेजेंट होते हैं और एक टिपिकल स्ट्रक्चर बनाते हैं। टिपिकल फेदर जो होता है उसमें एक एक्सिस होती है या मेन स्टेम हम कहते हैं, और दूसरा एक एक्सपेंडेड पोर्शन होता है जिसे हम वैक्सिलम या वेन कहते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एक्सिस क्या होती है। एक्सिस को हम दो पोर्शंस में बांट सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया है दो पार्ट्स होते हैं फेदर्स के। फेदर के एक जो पार्ट होते हैं, एक होता है ये एक्सिस और दूसरा ये होता है जिसे वैक्सिलम या वेन कहते हैं। तो ये जो एक्सिस होती है इसको हम दो पार्ट्स में, पोर्शंस में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है प्रॉक्सिमल पोर्शन या लोअर पोर्शन जिसे हम कैलामस या क्विल भी कहते हैं, और दूसरा जो होता है वो डिस्टल पोर्शन ये होता है जिसे हम या हम अपर डिस्टल पोर्शन या हम अपर पोर्शन भी कहते हैं, जिसे हम रैचेस या शेफ्ट कहते हैं। ये रैचेस या शेफ्ट है और ये क्विल या कैलमस ये है। Now what is calamus? Calamus या क्विल जो होती है ये होलो ट्यूबुलर शेप की सेमी ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर होती है फेदर में, और इसका जो बेस होता है ये, ये इंसर्टेड रहता है एक छोटी सी पिट में, या हम कहें एपिडर्मल फॉलिकल जो स्किन में होता है उसमें ये एम्बेडेड रहता है, और यहाँ पे मसल्स इसमें जाती हैं, पास होती हैं फेदर में, और ताकि फेदर जो है उसका movement, effective movement individual feather का हो सके। इसके अलावा आप देख सकते हैं इसके बेस पर, लोअर मोस्ट बेस पर एक छोटा सा एक जो है माइन्यूट ओपनिंग होती है छोटी सी, जिसे कहते हैं इंफीरियर अम्बिलिकस, और ये इंफीरियर अम्बिलिकस के अंदर डर्मल पैपिला एंटर होता है, ओपन होता है, और इसमें ब्लड वेसल्स एंटर होती हैं इसके थ्रू, और न्यूट्रिएंट सप्लाई होता है, पिगमेंट्स होते हैं जो डेवलपिंग फेदर तक यहाँ से इसके इंफीरियर अम्बिलिकस के द्वारा एंटर होते हैं। इसके अलावा एक छोटी सी ओपनिंग फेदर में और होती है at the junction of the calamus and the rachis. Rachis यहाँ से शुरू होती है, कैलेमस यहाँ ख़त्म होती है। इसके जंक्शन पर एक और ओपनिंग होती है जिसे कहते हैं सुपीरियर अम्बिलिकस।
इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस जगह एक और चीज़ आपको दिखाई दे रही है, ये सॉफ्ट टफ्ट ऑफ फेदर्स है, ये प्रेजेंट होती है। सॉफ्ट फेदर्स होते हैं, एक बंच सा होता है फेदर्स का, जिसे हाइपोरैचेस या आफ्टर शेफ्ट कहते हैं। इसके बाद हम आगे देखें तो ये ऊपर जो है वो होती है रैचेस। तो ये रैचेस जो होती है आप देख रहे हैं शेफ्ट या रैचेस, ये पूरी जो वेन होती है उसकी लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस ये बनाती है और ये कैलमस से डिफरेंट होती है। क्यों डिफरेंट होती है? क्योंकि कैलमस हॉलो होता है, परंतु ये सॉलिड होती है, स्टिफ होती है, ओपेक होती है और रफली क्वाड्रेंगुलर होती है। और इसके अंदर अगर हम देखें तो इसमें ये क्लोजली पैक्ड होती है पिथ के द्वारा और इसमें एक हॉलो अगर आप देखें ग्रूव भी रन कर रहा है जिसे अम्बिलिकल ग्रूव कहते हैं। इसके अलावा हम ये वेन देखें तो ये वेन जो होती है एक्सपेंडेड मेम्ब्रेनस पार्ट होता है फेदर का, जिसे हम वेन कहते हैं या वेक्सिलम कहते हैं। ये वेन या वेक्सिलम है, expanded part of the feather. इसमें आप देखें जो रैचेस होती है, ये रैचेस, ये शेफ्ट जो होती है इस वेन को अनइक्वली डिवाइड कर रही है दो पोर्शंस में, ये बड़ा है एक छोटा है, अनइक्वली डिवाइड करती है। और आप एक चीज़ और देखें तो इसका जो प्रॉक्सिमल पोर्शन है, जो वो ये जो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो इसका डिस्टल एंड जो होता है वो नैरो होता है then the proximal and. तो डिस्टल एंड और प्रॉक्सिमल एंड में अंतर होता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो इस वेन का जो मिडिल पोर्शन है तो ये आप चौड़ा देख सकते हैं और दोनों एंड्स जो होती हैं ये थोड़ी सी नैरो होती हैं। और स्लाइटली आप वेन को देखें तो ये देखिए ओब्लिक है, ये ओब्लिक है, ओब्लिक अरेंजमेंट है इस, ये देखिए समवॉट ओब्लिक है, लेटरल साइड्स पर रैचेस के ये ओब्लिक आपको दिखाई देती है। तो इसके अलावा जो ये जो होती हैं, ये वेन जो होती है इसमें ये किसकी बनी हुई होती है? It is made up of series of parallel, numerous parallel closely set delicate thread like structures होते हैं, parallel closely set थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स ये आप देख सकते हैं, जिसे हम कहते हैं बार्ब्स। और ये जो ये when oblique क्यों है? क्योंकि ये जो बार्ब्स हैं, आप देख सकते हैं इनका अरेंजमेंट जो है ये ऑब्लिक है। तो ये दोनों साइड्स पर आप देखें तो वेन पे जो बार्ब्स लगे हुए हैं इनका ऑब्लिक अरेंजमेंट यहाँ पर है, और क्योंकि when barbs की बनी हुई है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हर एक बार्ब जो होता है ये वापस ये डिवाइडेड रहता है बार्ब्यूल्स में। बार्ब जो है वो वापस हर एक बार्ब जो है वो इस प्रकार से हम देखें तो ये एक बार्ब है, ये अगर सिंगल मैं लूँ तो सिंगल ये बार्ब है, तो ये बार्ब इस तरीके से बार्ब्यूल्स में डिवाइडेड है, रोज में, दो डबल रो ऑफ बार्ब्यूल्स में तो डिवाइडेड ये होता है। बार्बी सेल्स, बार्बी, बार्ब्यूल्स कहते हैं, और ये बार्ब्यूल्स या रेडियाई भी कहते हैं इनको। और बार्ब्यूल्स जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डिस्टल बार्ब्यूल और दूसरा होता है प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल्स। दोनों में अंतर क्या है? डिस्टल जो यहाँ पर जो बार्ब्यूल्स होते हैं वो डायरेक्टेड रहते हैं towards the tip of the feather, और प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल्स जो होते हैं वो बेस की तरफ डायरेक्टेड रहते हैं, जैसा कि अब मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। जैसे ये डिस्टल बार्ब्यूल जो होता है ये, ये देखिए रैचेस है, ये बार्ब्स हैं और बार्ब से ये बार्ब्यूल्स लगे हुए हैं बार्ब्स पे। तो ये डिस्टल बार्ब्यूल जो है वो फेदर की टिप की तरफ डायरेक्टेड है और प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल बेस की तरफ डायरेक्टेड है। और आप देख सकते हैं जो डिस्टल बार्ब्यूल होता है उसके लोअर एज से आप देख रहे हैं हुक्स निकले हुए हैं, हेम्यूलाई या हुकलेट्स भी हम इनको कहते हैं, इससे हुकलेट्स निकलते हैं। और जो प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल जो है, आप यहाँ पर अगर देखें, ये प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल है, ये डिस्टल बार्ब्यूल है, इधर देखें तो ये प्रॉक्सिमल, तो डिस प्रॉक्सिमल बार्ब्यूल का जो अपर एंड जो होता है वो कर्व्ड होता है, ये अपर एंड इसका कर्व्ड होता है और इसमें ये कर्व्ड होता है और फ्लेंज बनाता है, ये ग्रूव और फ्लेंज बनाता है। ये देखिए अब ग्रूव है और ये फ्लेंज होता है। तो क्या होता है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो वेन में जो बार्ब्स हैं उनका अरेंजमेंट कैसा है, ऑब्लिक अरेंजमेंट है। तो इसलिए ऑब्लिक अरेंजमेंट के कारण जो बार्ब्स होते हैं वो एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, और ओवरलैपिंग के कारण जो बार्ब्स, जो बार्ब्यूल्स होते हैं वो क्या होते हैं कि ये यहाँ पर जो फ्लेंज और ग्रूव होता है उसमें ये एक इंटरलॉक कर लेते हैं इनको और ये एक एक तरीके से फ्लैट सरफेस इस इंटरलॉकिंग के कारण एक फ्लैट सरफेस बन जाते हैं। देखिए साइमल्टेनियसली ये बार हुकलेट्स आगे के फ्लेंज या ग्रूव में ये कनेक्ट हो रहे हैं तो ये इस तरीके से एक फ्लैट वेन या फ्लैट सरफेस ये बना लेते हैं। तो इस प्रकार से ये इनका अरेंजमेंट होने के कारण एक दूसरे को ओवरलैप करते हुए, इंटरलॉक करते हुए जाते हैं और फ्लैट सरफेस बना देते हैं। तो परंतु ये जो बार्ब्स और बार्ब्यूल्स जो होते हैं ये लूजली अटैच्ड होते हैं, लूजली ये हुक्स इससे अटैच रहते हैं। तो इसलिए जो वेन होती है बड़ी ही फ्लेक्सिबल होती है, वाइड होती है, फ्लैट होती है, कंटिन्यूस होती है और एयर को जो काटने के लिए, स्ट्राइक करने के लिए एक आइडियल सरफेस भी ये बना देती है। और इंटरलॉकिंग जो इसमें होती है, ये इसको इसको इसमें क्या है, ये इसको वेन को स्ट्रेच भी किया जा सकता है। इंटरलॉकिंग जो होती है उसको ये, क्योंकि ये स्लिप हो सकते हैं हुक्स एक दूसरे के ऊपर, तो ये वापस स्लिप करके इसको डिटैच भी किया जा सकता है, वापस इनको रीयूनाइट भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये बर्ड्स जो होती हैं, ज़्यादातर जो डैमेज्ड फेदर्स होते हैं उनको प्रीनिंग या उनको अपनी बीक से पुल करके उनको ये रिपेयर करती रहती हैं। इस प्रकार से अगर ये डिटैच हो जाते हैं तो उनको रीयूनाइट करने का काम भी इस प्रकार से ये करती रहती हैं। तो आज हमने पिजन में जो या हम टिपिकल फेदर जो होता है उसका स्ट्रक्चर पढ़ा है। नेक्स्ट क्लास में हम पिजन में जो अलग अलग प्रकार के फेदर्स पाए जाते हैं वो पढ़ेंगे।